जय हिंद दोस्तों, मैं आप सभी को Ideal Study Point में स्वागत करता हूं। मैं आप सभी के बीच लेकर आ गया हूं Class-10th के लिए आपका हिंदी सब्जेक्ट का काव्य खंड का आपका ये बारहवां चैप्टर, ये लास्ट चैप्टर लेकर आ गया हूं। ठीक है, तो इस चैप्टर से जितने भी Objective या फिर subjective question आपके एग्जाम में पूछे जाएंगे, यहीं से आपके एग्जाम में पूछे जाएंगे। ठीक है, तो वीडियो को शुरू से अंत तक जरूर देखिएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम आपको चैप्टर का नाम बता देते हैं। रेनर मारिया रिल्के लेखक हैं, है ना, रेनर मारिया रिल्के इसके लेखक हैं। मेरे बिना तुम प्रभु चैप्टर का नाम हो गया, मेरे बिना तुम प्रभु चैप्टर का नाम हो गया, जिसके लेखक हैं रेनर मारिया रिल्के। अब हम इसका महत्वपूर्ण बिंदु की बात करेंगे। ठीक है, तो इस कविता के कवि, इस कविता के लेखक, इस कविता के कवि कौन है? रेनर मारिया रिल्के। मेरे बिना तुम प्रभु चैप्टर के लेखक, कविता के लेखक कौन है? तो रेनर मारिया रिल्के हैं, जिनका जन्म चार दिसंबर, चार दिसंबर 1875 ईस्वी में प्राग ऑस्ट्रिया अब जर्मनी में जो कि पड़ता है हुआ था। ओके, आगे देखते हैं इनके पिता का नाम, है ना, यानी रेनर मारिया रिल्के के पिता के नाम जोसेफ रिल्के और माता का नाम सोफिया, माता का नाम सोफिया, पिता का नाम जोसेफ रिल्के। इन्होंने प्राग म्यू-, म्यूनिख विश्वविद्यालय में शिक्षा पाई थी। आगे इन्हें कला और साहित्य में आरंभ से ही गहरी अभिरुचि थी। इन्हें संगीत, सिनेमा आदि अनेक कलाओं में गहरी जानकारी थी। ये कविता के अतिरिक्त गद्य भी लिखते थे, है ना। आगे देखिए, इनका उप, एक उपन्यास है the notebook of Malte Laurids bridge of और टेल्स, ठीक है, ऑफ ऑलमाइटी। ये आपका कहानी संग्रह प्रसिद्ध है, है ना। इनका उपन्यास का नाम है द नोटबुक ऑफ माल्टे, है ना, लारिड्स ब्रिज और टेल्स ऑफ ऑलमाइटी, ये जो है कहानी संग्रह है, ये भी आपका फेमस है। और द नोटबुक ऑफ माल्टे ये भी इनका उपन्यास है, ये भी फेमस है। ठीक है, आगे है इनके प्रमुख कविता संग-, संकलन है, कविता है, जैसे पहला कविता का नाम है लाइफ एंड सॉन्ग्स, ये भी इनका फेमस है। आगे लॉरेंस सेक्रीफाइस एडमेंट, है ना, ये भी इनका फेमस है। ये सब इनकी स-, कविता संकलन है। इनका निधन कब हुआ, इनका मृत्यु कब हुआ? तो 29 दिसंबर 1926 ईस्वी में इनका निधन हुआ, मृत्यु हुआ। आगे देखिए, ये कविता जो है, यानी कि मेरे बिना तुम प्रभु कविता जो है, इसका हिंदी रूपांतरण कौन किया था? तो धर्मवीर भारती किए थे, याद रखिएगा, धर्मवीर, धर्मवीर भारती के द्वारा किया गया है। ठीक है, यह कविता जो है विश्व कविता के भाषांतरित संकलन देशांतर से लिया गया है, याद रखिएगा।
अब देखिए, अब हम डायरेक्ट Objective की बात करते हैं जो एग्जाम में आपके डायरेक्ट पूछे जाएंगे। पहला है लाइफ एंड सॉन्ग्स कविता का संकलन किसकी रचना है? तो रेनर मारिया रिल्के के। अगला है मेरे बिना तुम प्रभु के लेखक कौन है? तो रेनर मारिया रिल्के हैं। आगे देखते हैं रेनर मारिया रिल्के का जन्म कब हुआ था? तो 4 दिसंबर 1875 ईस्वी में हुआ था। रेनर मारिया रिल्के का जन्म कहाँ हुआ था? तो ऑस्ट्रिया में हुआ था, जो कि अब जर्मनी में पड़ता है। आगे देखिए रेनर मारिया रिल्के के माता का नाम क्या था? तो सोफिया नाम था। रेनर मारिया रिल्के के पिता का क्या नाम था? तो जोसेफ रिल्के था। आगे देखिए भक्त रिल्के प्रभु ईश्वर से क्या कहता है, क्या करता है? तो प्रश्न करते हैं। रेनियर मारिया रिल्के किस भाषा के कवि हैं? तो जर्मन भाषा के कवि हैं। आगे देखिए रिल्के का कविता में मेरे बिना तुम प्रभु है कैसा है जी? तो भावात्मक रहस्यवाद है। भक्त कवि अपने को भगवान को क्या मानता है? भगवान का जलपात्र मानता है। आगे है निर्वासित का अर्थ होता है बेघर, निर्वासित मतलब बेघर। आगे है मेरे बिना तुम प्रभु कविता के हिंदी में अनुवाद किसने किया था? तो धर्मवीर भारती ने किया था। आगे देखिए पाठ्य पुस्तक में संकलित रिल्के की कविता किस भाषा में है? तो भक्ति, भक्ति किस भाव में है, सॉरी किस भाव में है। ये पाठ्य पुस्तक में संकलित रिल्के की जो कविता है किस भाव में है? तो भक्ति भाव में है। भगवान की कृपा दृष्टि कहाँ विश्राम करती थी? तो कवि के कपोलों पर विश्वास, विश्राम करती थी। ठीक है, विश्राम करती थी। भगवान की कृपा दृष्टि कहाँ विश्राम करती थी? तो कवि के कपोलों पर। आगे है कवि किसके स्वाधीन होने की बात करता है? तब मदिरा की स्वाधीन होने की बात करते हैं। कवि रिल्के के अनुसार मनुष्य किसका अस्तित्व नहीं रहेगा? ईश्वर का। मनुष्य का अगर अस्तित्व नहीं रहेगा, भक्त का अस्तित्व नहीं रहेगा, तो ईश्वर का भी अस्तित्व नहीं रहेगा। रिल्के की काव्य शैली कैसी है? तो गीतात्मक है। मेरे बिना तुम प्रभु किस भाव, किस भाषा के अनुवादक हैं? किस भाषा के अनुवादक हैं जी? तो जर्मन भाषा के अनुवादक हैं। दूर चढ़ा जो दूर दूर चट्टानों की ठंडी गोद में किस कवि के पंक्ति है? तो रेनर मारिया रिल्के की है। आगे देखिए कवि अपने को भगवान क्यों मानता है? भगवान की क्या मानता है? तो पादुका मानता है। कवि अपने आप को भगवान की क्या मानता है? पादुका, चरण पादु, पादुका मानते हैं। चरण में जो पादुका नहीं पहना जाता है खड़ाऊ, वो मानते हैं।
रेनर मारिया रिल्के की मृत्यु कब हुई? तो 1926 में हुई थी। 1926 में रेनर मारिया रिल्के की मृत्यु हुई थी। आगे, भगवान का अस्तित्व समाप्त हो सकता है भक्त के न होने पर। अगला है, किसे खोकर ईश्वर अपना अर्थ खो बैठेंगे? तो भक्त को खोकर। कवि रेनर मारिया रिल्के किनको चरणों में छाले पर जाने की बात करता है? तो प्रभु के चरणों में। अब चलिए हम डायरेक्ट अब subjective क्वेश्चन की बात करेंगे जो एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो पहला क्वेश्चन है कि शानदार लाभदा किसका गिर जाएगा और क्यों? तो इसका आंसर हो जाएगा भगवान का शानदार लाभदा गिर जाएगा, क्योंकि जिसके कपोलों की नर्म सैया में भगवान कृपा, भगवान की कृपा दृष्टि विश्राम करती थी, वह भक्त ही नहीं रहेगा। आगे है अगला क्वेश्चन, कवि किसको किसको कैसा सुख देता है? तो आंसर है कवि प्रभु की कृपा दृष्टि को अपनी शरीर चेहरे की नर्म सैया पर विश्राम कर विश्राम देने की सुख देता है। अगला क्वेश्चन है, कवि को किस बात का आशंका है, स्पष्ट करें। तो आंसर है कवि को इस बात की आशंका है कि उनको न रहने पर प्रभु का क्या होगा। अगला क्वेश्चन है, कवि के अनु आधार कविता के आधार पर भक्त और भगवान के बीच में संबंध पर प्रकाश डालें। आंसर है कविता के आधार पर भक्त और भगवान के बीच काफी गहरा संबंध बताया गया है। भगवान को भक्त के बिना अधूरा बताया गया है। भक्त और भगवान एक दूसरे के पूरक बताए गए हैं। तो ये आपका टोटल यहाँ पे Objective और subjective ही इस चैप्टर का कंप्लीट हुआ और मैं पूरा बुक का पूरा नोट्स आपको यूट्यूब चैनल के अपने प्लेलिस्ट में डाल दिया है, उसको सभी वीडियो को देखिए और अपना नोट्स बनाइए, फिर पढ़िए, तैयारी करिए, फिर देखिएगा आपका कमाल कितना बेहतरीन आप नंबर उठाकर आते हैं। ठीक है, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय।